दोस्तों फाइनली chennai super kings अपना पांचवा टाइटल जीत चुकी है आईपीएल में। तो दोस्तों कल के मैच में ये पांच कारण थे जिसकी वजह से chennai super kings ने ये अपना पांचवा टाइटल जीता। इस वीडियो में हम आपको इन पांचों कारणों के बारे में बताएंगे कि जिसकी वजह से chennai super kings इतना उन्होंने शानदार प्रदर्शन करके पांचवी बार आईपीएल टाइटल अपने नाम किया। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली chennai super kings ने इंडियन प्रीमियर लीग में धमाल कर दिया है। बारिश के कारण काफ़ी इंतजार करने के बाद आखिर इस सीजन का नतीजा आ ही गया, वो भी रिजर्व डे में। तो ये मान लीजिए ये मैच ना तीन दिन तक चला। और दोस्तों ये मुकाबला फाइनल तो था, इसीलिए थोड़ा इंटरेस्टिंग सा भी था और ये काफ़ी ज़्यादा इस मैच में उतार चढ़ाव हमें देखने को मिले। और डकवर्थ लुईस सिस्टम इस मैच में लगाना पड़ा क्योंकि पाँच ओवर हमें कम करना पड़ा क्योंकि बारिश की वजह से। तो इस फाइनल में gujarat titans को पाँच विकेट से csk ने हरा के पांचवीं बार टाइटल को अपने नाम किया। दोस्तों जैसे कि फाइनल ना संडे को होना था, लेकिन बारिश के कारण एक दिन और ज़्यादा आगे एक्सटेंड हो गया। फिर रिजर्व डे उनतीस मई को ये फाइनल हुआ। और जो धोनी के फैंस थे और जो आईपीएल को फॉलो कर रहे थे ना, उनको दो दिन तक इंतज़ार करना पड़ा इस मैच को देखने के लिए। और रिजर्व डे में भी बारिश ने ना इस मैच का पीछा नहीं छोड़ा। गुजरात ने ना बीस ओवर में दो सौ चौदह रन बनाए, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्कोर था। इसके बाद बारिश होने लगी, लेकिन वो भी क्रिकेट के इस जुनून के आगे हार गई और बारिश बंद हुई। तो डकवर्थ लुईस सिस्टम के तहत पंद्रह ओवर का मैच किया गया और chennai super kings की पारी कराई गई आगे। चेन्नई को एक सौ इकहत्तर रनों का टारगेट मिला पंद्रह ओवर में। दोस्तों बारिश की वजह से ये फाइनल ना मैच धोनी के लिए जीतना उतना आसान नहीं था जितना कि csk टीम के फैंस मान रहे थे। मुकाबले में कई बार ऐसा लगा जब गुजरात ये मैच जीत लेगी, मगर कुछ धोनी की चालाकी और फिर ravindra jadeja का बेस्ट फिनिश काम किया। और ऐसे ही मैच में पांच बड़े कारण रहे जिनके दम पर चेन्नई ने ये मैच और खिताब अपने नाम किया। आइए जानते हैं ये कारण। मैच में टॉस हारकर पहले बैटिंग करते हुए gujarat titans ने धमाकेदार शुरुआत की थी और ओपनर shubman gill और रिद्धिमान साहा ने तूफानी बैटिंग की, जैसे कि इस पूरे आईपीएल सीजन में उन्होंने की। इसी दौरान गिल को दो जीवनदान भी मिले और गिल दोनों कैच दीपक चहर ने छोड़े। जीवनदान मिलने के बाद गिल खतरनाक अंदाज में बैटिंग कर रहे थे, जो कि वो फॉर्म पूरे सीजन में उनका रहा है। और गिल ने लेकिन उन्नीस गेंदों में चालीस रन की पारी खेली। मैच का पहला कारण जब विकेट कीपिंग जो कर रहे थे धोनी, उन्होंने shubman gill का एक बेहतरीन स्टंपिंग आउट किया और यही मैच का एक टर्निंग पॉइंट रहा, क्योंकि उससे ही पंद्रह बीस रन या आप तीस रन भी कह सकते हैं कि gujarat titans का स्कोर थोड़ा कम रहा। फिर दूसरा chennai super kings का रीजन था गायकवाड़ और डेविड कॉनवे की तूफानी शुरुआत की, जो उन्होंने छः ओवर में ही सत्तर रन बना दिए, जिसकी वजह से इतना विशाल टारगेट को chennai super kings ने अचीव किया। फिर तीसरा कारण रहा chennai super kings का मिडिल ऑर्डर का शानदार प्रदर्शन और सबने थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट किया।
दोस्तों नंबर तीन पे आए शिवम दुबे ने, जो पूरे आईपीएल सीजन में शानदार उन्होंने बल्लेबाजी की मिडल ऑर्डर में, उन्होंने इक्कीस गेंदों में बत्तीस रन बनाए और not out रहे और मैच जिताकर लौटे। तो वहीं नंबर चार पर आए रहाणे ने तेरह गेंदों पर सत्ताईस रन बनाए, जबकि अपना आखिरी आईपीएल मैच खेल रहे रायडू ने नंबर पांच पर आके आठ गेंदों पर उन्नीस रन बनाए। हालांकि छठे नंबर पर उतरे कप्तान ms dhoni खाता भी नहीं खोल सके और पहली बॉल पर ही आउट हो गए। चौथा रीजन था जडेजा का बेस्ट फिनिश। जडेजा पूरे आईपीएल सीजन में वो फॉर्म में नहीं दिख रहे थे और वो एज अ फिनिशर खेलते हैं chennai super kings की तरफ से, लेकिन वो एज अ फिनिश नहीं कर पा रहे थे पूरे आईपीएल सीजन में। लेकिन इस मैच में जडेजा ने अपने पुराना फॉर्म वापस आए और लास्ट के दो बॉलों पे दस रन चाहिए था, तब जडेजा ने छक्का और चौका मार के chennai super kings को पांचवी बार टाइटल जिताया। और आखिरी रीजन था कि chennai super kings ने राशिद खान और मोहम्मद शमी का तोड़ ढूंढ लिया था, क्योंकि ये दोनों ही पूरे आईपीएल सीजन में सबसे ज्यादा नंबर वन नंबर दो पे विकेट टेकिंग गेंदबाज रहे पूरे आईपीएल सीजन में और gujarat titans को कई मैच भी जिताए। इस पूरे सीजन में गुजरात के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने सत्रह मैचों में अट्ठाईस विकेट लिए, तो वहीं पर्पल कैप विजेता रहे। उनके अलावा अफगानिस्तान स्पिनर राशिद खान और तेज गेंदबाज मोहित शर्मा ने भी सत्ताईस सत्ताईस विकेट लिए। ये तीनों ही गेंदबाज गुजरात टीम की बड़ी ताकत थे, मगर धोनी की कप्तानी वाले चेन्नई टीम भी इनके खिलाफ पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरी थी। चेन्नई टीम ने इस मैच में शमी और राशिद की कोई विकेट नहीं दिया। हालांकि मोहित तीन विकेट लेने में कामयाब रहे, लेकिन धोनी से जीत नहीं छीन सके। शमी ने तीन ओवर में उनतीस रन और राशिद ने तीन ओवर में चौवालीस रन खर्च कर डाले। इस मैच में नूर अहमद ने भी सत्रह रन देकर दो विकेट लिए। तो दोस्तों इन कारणों की वजह से chennai super kings ने ये खिताब जीता और जो सेलिब्रेशन था ना वो देखने लायक था, क्योंकि धोनी ने धोनी को हमने ऐसा सेलिब्रेट करते हुए कभी नहीं देखा। तो chennai super kings ये खिताब जीतना डिजर्व भी करता था, क्योंकि पूरे आईपीएल सीजन में वो लगातार अच्छा परफॉर्म किया उन्होंने, और लेकिन उनकी बॉलिंग अटैक ऐसी थी, लेकिन ऐसी बॉलिंग अटैक के साथ भी धोनी फाइनल जीत गए, तो बहुत बड़ी बात होती है कि धोनी कैप्टनशिप बहुत ही बढ़िया थी। और जो इनका टर्निंग पॉइंट था शुभमन गिल का स्टंपिंग, धोनी अगर नहीं होते, धोनी के अलावा वो स्टंपिंग कोई कर भी नहीं सकता था। तो दोस्तों आप chennai super kings के फैन हैं तो कमेंट में csk ज़रूर लिखें। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे हमारी हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले।